नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, पड़ोसी देश पाकिस्तान से रिलेटेड एक बहुत ही अजीबोगरीब खबर आ रही है, जो पाकिस्तान का कहीं ना कहीं दुनिया में मजाक उड़वाती है और चाइना की टेक्नोलॉजी के बारे में बताती है कि वो कितने सक्षम है और क्या कर सकते हैं। दरअसल दोस्तों, खबर क्या है, आइए पूरा विस्तार से समझते हैं। दोस्तों, यह खबर पाकिस्तान की डिफेंस इंडस्ट्री से रिलेटेड है और चाइना की टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है। दरअसल 2017 की बात है, जब पाकिस्तान ने सोचा कि उसको अपने बेड़े में रक्षा के लिए टैंकों की ज़रूरत है, तो उसने कुछ टैंक के लिए पाकिस्तान ने चाइना को ऑर्डर दिया। तो चाइना ने 2017 से लेकर 2021 के बीच में ये बनाकर देने के लिए ऑर्डर के लिए हाँ भर दी। अब 176 टैंक चाइना ने बनाया और इनको दे दिया पाकिस्तान को। उसके बाद इन्होंने बोला कि 176 नहीं, हमको 300 चाहिए, लेकिन ये जो टैंक बनेंगे ये पाकिस्तान में बनेंगे 176 के बाद वाले। अब चाइना ने इसके लिए हाँ बोल दिया और उन्होंने ये बोला कि हाँ ठीक है, हम इसके लिए टेक्नोलॉजी भी आपको दे देंगे। पाकिस्तान ने यही बोला था कि हमको टेक्नोलॉजी चाहिए, तो चाइना ने यह टेक्नोलॉजी इनको दे दी। और ये एक कंपनी है चाइना की, नॉरिको करके, नॉरिको और कुछ छोटी-छोटी कंपनियां हैं पाकिस्तान की, उन्होंने मिल करके एक टैंक बना दिया जिसका नाम इन्होंने दे दिया हैदर। हालांकि इसका जो पुराना नाम हुआ करता था वी टी फोर नाम हुआ करता था चाइना में, क्योंकि चाइना ने इनको अपना एक टैंक दिया है। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान ने उसको कोई खास उसमें कुछ कर दिया और बना दिया। एक्चुअली मैन्युफैक्चरिंग कहना भी गलत है, पाकिस्तान में इसकी मैन्युफैक्चरिंग नहीं हुई है, ओनली असेंबली हुई है। टेक्नोलॉजी उसकी, सारे इक्विपमेंट्स उसके, बस इन्होंने खाली पेचकस से कस लिए हैं, ऐसा समझ लीजिए पाकिस्तान ने। ये असेंबली हुई। और इस टैंक के बारे में पाकिस्तान कह रहा था कि ये इतना ज़बरदस्त है कि चाइना और पाकिस्तान दोनों मिलकर पाकिस्तान इंडिया का नामो निशान मिटा देंगे, इस टाइप की बातें वो कर रहे थे कि ये बिल्कुल गेम चेंजर टैंक है, युद्ध में इसका कोई मुकाबला नहीं है। अब आपको बता दें कि ये इनके लिए ऐसा ब्लंडर साबित हो गया ये टैंक कि इन्होंने फायर किया और ये फायर इनका उसी टैंक में ही दग गया, पीछे ही निकल गया गोला। इसमें जबकि गोला भी कोई छोटा मोटा नहीं लगता, इसमें गोला लगता है 125 एम एम का। और ये जो टैंक है ये 1500 हॉर्स पावर का इंजन रखता है और डीजल कैपेसिटी से चलता है इसका। मतलब ये है तो वैसे ज़बरदस्त, लेकिन टेक्नोलॉजी ऐसी सोचिए बैकफायर कर गई। अब चाइना की टेक्नोलॉजी के लिए कोई क्या कह सकता है। अब ये समझ लीजिए कि पाकिस्तान के जो डिफेंस एक्सपर्ट हैं वो ये खुद मान रहे हैं कि चाइना के जो इक्विपमेंट्स हैं, चाइना के जो हथियार हैं, ये कहीं भी टेस्टेड नहीं है युद्ध में। और भारत जो परचेस करता है हथियार रूस से, अमेरिका से या फ्रांस से, तो इनके जो भी हथियार हैं युद्ध में टेस्टेड हथियार हैं। भारत जो अपना अपग्रेड करता है वो टेस्टेड हथियारों से अपग्रेड करता है और साथ में भारत की खुद भी एक इंडस्ट्री है अपने डिफेंस की, तो भारत खुद भी अपना बनाता है। लेकिन पाकिस्तान के साथ ऐसा नहीं है। पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ चाइना से ही मदद मिलती है, दूसरा कोई देश पाकिस्तान को कोई हथियार बेचता भी नहीं है। उनकी समस्या ये भी है। तो इनके पास मजबूरी है चाइना का ही इक्विपमेंट यूज़ करने की, चाइना की टेक्नोलॉजी इनको बर्बाद कर देती है। अब सोचिए पाकिस्तान अब जवाब नहीं दे पा रहा है अपनी जनता को कि ये इन्होंने इतना बड़ा ब्लंडर करा कैसे, ये खरीद खरीद तो लिए, अब इसका करें क्या। अब इन्होंने किसी तरह पहले तो ये चाइना को बोला इन्होंने कि भाई ये गड़बड़ टैंक आपने हमें थमा दिया, चाइना ने इनको जवाब देना ही बंद कर दिया। तो इन्होंने खुद से उसमें कुछ उल्टा सीधा दिमाग लगाया है, अब किसी तरह अपनी सेना में फिर से शामिल कर लिया है। लेकिन अब क्या इसकी क्वालिटी है क्या नहीं है, अब ये तो भविष्य में खुद ही पता लग जाएगा। ऐसे ये समझ लीजिए कि चाइना इनका एक कितना बड़ा दोस्त है, उसने अपनी ही पुराने जो टैंक थे उसी की टेक्नोलॉजी इनको थमा दी, जो इनके लिए खुद ही घातक साबित हो गया, कहीं और दगने की जगह उसी जगह दग गया। अब सोचिए दोस्तों, अगर ये युद्ध में हो और ऐसा हो तो इनका क्या हाल होगा। ठीक है दोस्तों, इससे रिलेटेड कोई और न्यूज आती है तो मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।